Hello guys, welcome back to our YouTube channel. तो इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे Class 8 ka maths R S Aggarwal chapter number first rational numbers, जिसकी Exercise 1a का question number fifth. Question number fifth है हमारे पास, which of the two rational numbers is greater in the given pair. ठीक है, आपको ये टोटल नंबर ऑफ पार्ट्स यहाँ पर 6 है, 6 पार्ट हम डिस्कस करेंगे। ठीक है, यहाँ पर देखिए फर्स्ट पार्ट में है थ्री अपॉन एट और ज़ीरो, मतलब आपको यहाँ पर ये बताना है कि दोनों Rational Numbers में कौन सा हमारा ग्रेटर है। जैसे थ्री अपॉन एट है और एक ज़ीरो है, यहाँ पर थ्री अपॉन एट और ज़ीरो में कौन आपका ग्रेटर है। ठीक है, कुल मिलाकर यहाँ पर हमें क्या करना है, कंपैरिजन करना है दो नंबर्स में। दो Rational Numbers को हम कैसे कंपेयर करेंगे। फॉर एग्जांपल मैं अगर आपको बोलता हूँ सेवन और ज़ीरो, इनमें से कौन बड़ा है, तो आप फटाफट से कह दोगे सेवन बड़ा है। ठीक है, मैं कहता हूँ आपको माइनस सेवन और माइनस वन, इसमें कौन बड़ा है, तो आप कहोगे माइनस वन बड़ा है। माइनस सेवन मत कह देना, क्योंकि अगर दोनों वैल्यूज़ माइनस में होती है, ये बात ध्यान रखना, दोनों वैल्यूज़ अगर हमारी माइनस में होती है तो जो बड़ी, जो छोटी वैल्यू होगी माइनस में वो क्या होती है, हमारी बड़ी होती है। ठीक है, तो यहाँ पर माइनस सेवन माइनस वन दोनों माइनस में थी, लेकिन जो छोटी होगी वो बड़ी होगी, ये बात ध्यान रखना। और अगर मैं आपको बोलता हूँ सेवन है एक तो और एक माइनस सेवन है, तो आप कौन बोल, किसको बोलोगे आप बड़ा है, पॉजिटिव सेवन को बड़ा है। कुल मिलाकर जो पॉजिटिव नंबर है वो नेगेटिव से बड़े होते हैं। और अगर मैं आपको बोलता हूँ माइनस फोर और ज़ीरो में कंपैरिजन करो तो हमारा कौन बड़ा होगा, ज़ीरो बड़ा होगा। क्लियर है, ज़ीरो ना तो पॉजिटिव में आता है ना नेगेटिव में आता है, लेकिन हमारा ज़ीरो क्या होता है, बड़ा होता है, किससे, नेगेटिव नंबर से। ठीक है, क्लियर है बात। और पॉजिटिव नंबर्स हमारे नेगेटिव से भी बड़े होते हैं और ज़ीरो से भी बड़े होते हैं। क्लियर है। अब यहाँ पर चलिए मैं इसे तो हटा देता हूँ और अब आपको मैं बताता हूँ कंपेयर कैसे करते हैं हम Rational Numbers को। ठीक है, अब देखो सिंपल जो नंबर दे देता हूँ मैं आपको तो वो तो आप कंपेयर कर लेते हो, लेकिन वहीं अगर मैं आपको Rational Number दूँ, जैसे कि फॉर एग्जांपल टू अपॉन सेवन और थ्री अपॉन फोर, ये दो Rational Numbers दे दिए मैंने। ठीक है, अब इनको हमें कैसे कंपेयर करना है, तो यहाँ पर आपको प्रॉब्लम आएगी ना कंपेयर करने के लिए। तो आप क्या करो, देखो सिंपल सा मेथड बता रहा हूँ, बहुत आसान है, कोई दिक्कत नहीं है। आपको क्या करना है, यहाँ पर क्रॉस मल्टीप्लाई करना है। क्या करना है, क्रॉस मल्टीप्लाई। हालांकि अपने पास में दो तीन मेथड है इसको करने के, ठीक है, मैं दो, दोनों तीनों मेथड आपको डिस्कस कर, कर लूंगा इस वीडियो में, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन फर्स्ट मेथड में जो आपको बता रहा हूँ वो बहुत ध्यान से देखना, क्योंकि ये एक तरह से शॉर्ट अप्रोच है, शॉर्ट ट्रिक है। देखो आपको क्या करना है, सबसे पहले क्रॉस मल्टीप्लाई करना है। तो यहाँ से स्टार्ट हुई है टू से, टू को मल्टीप्लाई करोगे क्रॉस मल्टीप्लाई फोर से, तो टू इंटू फोर क्या होता है, एट होगा। ठीक है, और थ्री को इंटू करोगे सेवन से तो कितना होगा, थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन होगा। अब मुझे बताइए एट और ट्वेंटी वन में कौन बड़ा है, तो आप कहोगे सर मुंह इधर की साइड में कर दो। ठीक है, क्योंकि ट्वेंटी वन क्या है, ग्रेटर है, मतलब जहां पर मुंह होगा वहीं पे ही वो वैल्यू बड़ी होगी, मतलब ये कौन सा है, बड़ा नंबर ये है। क्लियर है क्या बात, कोई परेशानी नहीं ना। तो ये मेथड क्या है, एक तरह से शॉर्ट ट्रिक है, शॉर्ट अप्रोच। ठीक है, अब हम बात करते हैं ट्रेडिशनली आपका कैसे करेंगे। जैसे कि फॉर एग्जांपल आपके पास में टू अपॉन सेवन है और एक नंबर है हमारे पास में थ्री अपॉन फोर। इन दोनों में अपने को कंपैरिजन करना है कौन बड़ा है कौन छोटा है। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, सबसे पहले तो एलसीएम लेते हैं। यहाँ पर क्या करना होता है, देखिए यहाँ पर डिनोमिनेटर में टू अपॉन यहाँ पर डिनोमिनेटर में सेवन है, यहाँ पर फोर है, मतलब यहाँ पर डिनोमिनेटर क्या नहीं है, इक्वल नहीं है ना। तो यहाँ पर डिनोमिनेटर को हमें क्या करना होगा, इक्वल करना होगा, क्योंकि हम कैसे कंपेयर कर सकते हैं, बिना इक्वल के कैसे कंपेयर कर सकते हैं। देखो यहाँ पर सेवन में से टू है, यहाँ फोर में से थ्री है, तो हम कैसे कंपेयर कर सकते हैं, दिक्कत आएगी ना कंपेयर करने में। तो अगर हमारे पास में डिनोमिनेटर इनका सेम हो जाए तो फिर कंपेयर करने में कोई दिक्कत नहीं। देखो एक तो मैं अगर आपको बोलता हूँ दस में से एक बंदे के छः नंबर आए और एक स्टूडेंट के दस में से चार नंबर आए, बताओ किसके नंबर अच्छे आए, तो आप कहोगे दस में से छः वाले के अच्छे हैं, है ना। कौन बड़ा है, ये बड़ा है, मतलब टेन में से सिक्स वाला बड़ा है। क्लियर है, ये बड़ा थोड़ी होगा। तो आप चीज़ों को समझ पा रहे हो मेरी, मैं क्या कहना चाह रहा हूँ, मतलब जब आपका डिनोमिनेटर अगर इक्वल होगा ना तो कंपेयर करना बहुत आसान है, आप इजीली कंपेयर कर सकते हो, लेकिन डिनोमिनेटर ही डिफरेंट है। देखो मान के चलो कि सेवन में से एक स्टूडेंट के टू मार्क्स आए थे और एक के फोर में से थ्री मार्क्स आए थे। अब मैं कहूँगा किसकी मतलब जो किसने अच्छा परफॉर्मेंस किया, परफॉर्मेंस किसकी अच्छी है, तो आप कैसे पता लगाओगे कि परफॉर्मेंस किसकी अच्छी है, जब तक आपको कंपेयर नहीं पता चलेगा, जब तक आप नहीं कर सकते हो। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, डिनोमिनेटर को हम क्या करते हैं, इक्वल करते हैं। डिनोमिनेटर कैसे इक्वल किया जाता है, एलसीएम लेके। एलसीएम डिनोमिनेटर का लेना है आपको, तो देखो सेवन और फोर का अगर हम एलसीएम लेते हैं तो क्या आता है आपका, सेवन और फोर का एलसीएम ट्वेंटी एट आता है। क्लियर है, आप निकाल के देख लेना, ट्वेंटी एट एलसीएम आएगा। एलसीएम निकालना नहीं आता है तो आपको पता ही है प्राइम फैक्टर्स जिंदाबाद है, सेवन और फोर का आप वैसे निकाल सकते हो एलसीएम, ठीक है। इतना अपने पास में टाइम नहीं है, हालांकि एलसीएम आपको निकालना आता होगा। तो देखिए यहाँ पर 28 है, अब 7 को 28 से क्या करना है आपको, 28 को 7 से क्या करना है आपको, डिवाइड करना है। कितने टाइम्स जाता है, 4 टाइम्स, मतलब इन दोनों को आपको 4 से मल्टीप्लाई करना है। क्लियर है बात। ऐसे ही 4 को 28 को 4 से डिवाइड करना है, कितने टाइम्स जाता है, 7 टाइम्स, मतलब इन दोनों को आपको 7 से मल्टीप्लाई करना है। अब देखो 4 टू जा 8, 7 4 जा 28, 7 3 जा 21, 7 4 जा 28, मतलब यहाँ पर 28 में से 8 मार्क्स और यहाँ पर 28 में से 21 मार्क्स। मैं मार्क्स के फॉर्म में समझा रहा हूँ आपको। तो किसकी परफॉर्मेंस अच्छी है, आप कहोगे 21 अपॉन 28 अच्छा है सर, ये बड़ा है। क्लियर है बात। और आपको पता है ना कहाँ पर मुंह खोलते हैं अपन, जो बड़ा होता है ना उसकी तरफ आपको मुंह खोल देना है। फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पर 3 लिख रहा हूँ, यहाँ पर 4 लिख रहा हूँ, तो 3 और 4 में कौन बड़ा है, आप कहोगे 4 है, तो 4 की तरफ आप मुंह ओपन कर दो, ठीक है। तो मतलब इसका मतलब क्या होगा, 3 is less than 4, या हम कह सकते हैं 4 is greater than 3, कुछ भी कह सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। क्लियर है। तो ये कंपैरिजन भी आप समझ गए, कोई परेशानी नहीं है ना। तो हमें क्या करना होता है, यहाँ पर डिनोमिनेटर को इक्वल करना होता है, और हम शॉर्ट ट्रिक भी लगा सकते हैं, वहाँ पर भी बहुत, बहुत अच्छी बात है, ठीक है। अब देखो यहाँ पर थ्री अपॉन एट, फर्स्ट वाला पार्ट कर रहा हूँ मैं आपके सामने, थ्री अपॉन एट, क्या है हमारे पास में थ्री अपॉन एट, और यहाँ पर है हमारे पास में और ज़ीरो। बताओ भैया कंपेयर करो थ्री अपॉन एट और ज़ीरो में कंपैरिजन अगर हम करें तो कौन ग्रेटर है हमारा, बताओ। तो थ्री अपॉन एट और ज़ीरो में तो देखो ज़ीरो है और यहाँ पर क्या है पॉजिटिव वैल्यू, और मैंने अभी आपको बताया पॉजिटिव वैल्यू क्या होती है, ज़ीरो से ग्रेटर होती है। तो थ्री अपॉन एट और ज़ीरो के बीच में कौन सा थ्री अपॉन एट ग्रेटर है, क्लियर है। तो हम लिख सकते हैं three upon eight is greater, यहाँ लिख लीजिए आप three upon eight is greater, आपको ग्रेटर ही बताना, ठीक है। तो थ्री अपॉन एट क्या है हमारा ग्रेटर है। सेकंड पार्ट देखो, second part minus two upon nine और ज़ीरो। अभी मैंने आपको बताया ज़ीरो और यहाँ पर देखो ये ज़ीरो है, यहाँ पर माइनस नेगेटिव वैल्यू आ गई। यहाँ पर कंपेयर मत करो, बस एक नेगेटिव वैल्यू दिख गई, एक ज़ीरो दिख गया, तो आपको कौन बड़ा दिख रहा है यहाँ पर, नेगेटिव वैल्यू से ज़ीरो कौन होता है, बड़ा होता है, नेगेटिव वैल्यू से ज़ीरो बड़ा होता है। तो यहाँ पर जो ग्रेटर है वो क्या है, ज़ीरो, तो ज़ीरो इज ग्रेटर. क्लियर है बात। चलो थर्ड पार्ट करते हैं। थर्ड पार्ट क्या है हमारा, थर्ड पार्ट है हमारा माइनस थ्री अपॉन फोर, ठीक है, और वन अपॉन फोर, ठीक है। तो यहाँ पर देखो माइनस थ्री अपॉन फोर और वन फोर वन अपॉन फोर को अगर हम सॉल्व करें तो देखो इजीली कर सकते हो। यहाँ पर डिनोमिनेटर क्या है, दोनों का सेम है, तो यहाँ पर कुछ भी नहीं लगाना आपको, क्रॉस मल्टीप्लाई कुछ भी मत लगाओ। देखो डिनोमिनेटर यहाँ पर फोर फोर है तो कोई दिक्कत नहीं है। अब देखो यहाँ पर नेगेटिव वैल्यू, और आपको वैसे तो ज़्यादा देखना ही नहीं है, ये वाली वैल्यू क्या हो गई, नेगेटिव हो गई ये वाली, चाहे डिनोमिनेटर डिफरेंट भी होता ना तो भी कोई परेशानी नहीं होती। ये वैल्यू क्या है हमारी, नेगेटिव वैल्यू है, ये हमारी वैल्यू क्या है, पॉजिटिव है, तो पॉजिटिव वाला हमेशा क्या होगा, नेगेटिव वाली वैल्यू से बड़ा होगा, ठीक है। तो हमारा one upon four is greater. Clear है बात, कोई परेशानी है क्या बताओ। फोर्थ वाला पार्ट देखो माइनस फाइव अपॉन सेवन, ठीक है, और माइनस फोर अपॉन सेवन ये है। अब देखो यहाँ प्रॉब्लम आएगी, यहाँ प्रॉब्लम कैसे आएगी, दोनों वैल्यू क्या है, माइनस की है, ठीक है, एक प्लस का एक माइनस का होता तो जाहिर सी बात है प्लस वाला बड़ा होगा, ठीक है, लेकिन यहाँ पर दोनों वैल्यू माइनस की आ गई, कंपैरिजन करना थोड़ा वो है ना। अब देखो यहाँ पर डिनोमिनेटर को फोकस करो, डिनोमिनेटर क्या है, दोनों के सेम है, तो इजी आप कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, डिनोमिनेटर सेम करने की आपको जरूरत नहीं है, ठीक है। तो दोनों मेथड यूज कर लेते पहले तो। देखो अब बताओ मेरे को सेवन सेवन डिनोमिनेटर है, कोई दिक्कत नहीं है, माइनस फाइव बड़ा है या माइनस फोर बड़ा है, बस जिसके डिनोमिनेटर सेम होते हैं ना तो फिर आप डिनोमिनेटर को छोड़ो, ऊपर वाली वैल्यू को चेक करो, माइनस फाइव बड़ा है या माइनस फोर बड़ा है। तो मैंने अभी आपको बताया था दोनों नेगेटिव वैल्यू होती है, तो नेगेटिव वैल्यू में जो छोटा होगा वो बड़ा होगा, तो कौन बड़ा होगा, माइनस फोर बड़ा होगा, तो मतलब minus four upon seven is greater, minus four upon seven is greater. Clear है। इसका एक और तरीका बता देता हूँ, और और कैसे कर सकते हो आप इसको, और कर सकते हो क्रॉस मल्टीप्लाई करके। देखो माइनस फाइव को सेवन से मल्टीप्लाई करो एक बार तो, और माइनस फोर को सेवन से मल्टीप्लाई करो। माइनस फाइव को जब सेवन से मल्टीप्लाई करोगे माइनस थर्टी फाइव आएगा, माइनस फोर को सेवन से मल्टीप्लाई करोगे ट्वेंटी एट आएगा। अब मैंने आपको बताया माइनस में जो छोटी वैल्यू होती है वो बड़ी होती है, मतलब साइन कौन सा लगेगा ये वाला। तो आप ऐसे भी कर सकते हो, लेकिन आप डायरेक्टली करो यहाँ पर, जब आपको पता है डिनोमिनेटर सेम है तो करने की जरूरत ही नहीं है। ये वाला प्रोसेस तो आप जब लगाओ जब डिनोमिनेटर डिफरेंट होते हैं। यहाँ पर देखो टू अपॉन थ्री है, ठीक है, और थ्री अपॉन फोर है। अब देखो डिनोमिनेटर डिफरेंट आ गए, तो आप यहाँ पर ये वाला प्रोसेस लगा सकते हो। कौन सा? क्रॉस मल्टीप्लाई। देखो टू को मल्टीप्लाई करो फोर से और थ्री को मल्टीप्लाई करो थ्री से। टू फोर जा क्या होता है? एट होता है, और थ्री थ्री जा क्या होता है? नाइन होता है। कौन सा साइड बड़ा है? आर एच एस साइड बड़ा है। कौन सा साइड बड़ा है? आर एच एस साइड, मतलब थ्री अपॉन फोर क्या होगा? बड़ा होगा। तो three upon four is greater हम कह सकते हैं, ठीक है। सिक्स वाला पार्ट देखते हैं। देखो सिक्स वाला पार्ट है हमारे पास में माइनस वन अपॉन टू और माइनस वन वन, ठीक है। यहाँ पर देखो माइनस वन अपॉन टू और माइनस वन में तो कंपेयर करना थोड़ा सा आपको ऐसा लग रहा होगा। देखो माइनस वन अपॉन टू है और माइनस वन है, आप मुझे बताओ माइनस वन अपॉन टू छोटा है या माइनस वन छोटा है? बताओ जल्दी से। तो आप खुद ही कहोगे छोटा तो सर माइनस माइनस की वैल्यू बड़ी। सबसे पहले तो देखो आप माइनस और माइनस दोनों वैल्यू किसकी है? माइनस की, मतलब दोनों वैल्यू माइनस की होने का मतलब है कि जो छोटी होगी वो क्या होगा? बड़ा होगा। तो मतलब छोटा कौन है? वन और वन अपॉन टू में कौन छोटा होता है? वन अपॉन टू ही तो छोटा होता है। तो वन अपॉन टू यहाँ पर क्या होगा? बड़ा होगा, क्योंकि माइनस माइनस की वैल्यू दोनों, तो minus one upon two is greater. और अगर ऐसे समझ में नहीं आ रहा है तो आप ऐसे निकाल लो। क्या करो आप, माइनस वन अपॉन टू यहाँ लिखो, यहाँ पर लिखो माइनस वन, ठीक है। इसके नीचे क्या है? किसी भी नंबर के नीचे क्या होता है? कोई मैं अगर आपको बोलूँ फोर्टीन है, फोर्टीन के नीचे क्या है? फोर्टीन के नीचे वन है। किसी भी नंबर के नीचे क्या होता है? वन होता है डिफॉल्ट में। तो यहाँ पर माइनस वन के नीचे क्या है? वन है। अब आप क्या करो, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो। माइनस वन को इंटू करोगे वन से क्या आएगा? माइनस वन। माइनस वन को टू से मल्टीप्लाई करोगे क्या आएगा? Minus two. अब बताओ माइनस माइनस में कौन सी वैल्यू बड़ी होती है? जो छोटी होती है। वन और टू में कौन छोटा है? माइनस वन छोटा है, लेकिन माइनस वन यहाँ पर क्या होगा? बड़ा होगा, क्योंकि माइनस माइनस में जो वैल्यू छोटी होती है वो बड़ी होती है। मतलब साइन कौन सा लगेगा इस साइड में? एल एच एस कौन होगा? बड़ा। तो एल एच एस यहाँ पर कौन है? माइनस वन अपॉन टू, तो minus one upon two is greater. Clear है? तो दोनों मेथड से आप सॉल्व कर सकते हो, कोई बड़ी बात नहीं है। क्लियर है बात? तो इस वीडियो के अंदर इतना ही। अगर हाँ, और मैंने आपको ये वाला पार्ट नहीं बताया ना, ये अपन ने शॉर्ट ट्रिक से करा था। यहाँ पर अपन देखो टू अपॉन थ्री और थ्री अपॉन फोर है, ठीक है। तो टू अपॉन थ्री और थ्री अपॉन फोर को अपन वैसे भी सॉल्व कर सकते हैं। कैसे? यहाँ पर डिनोमिनेटर इनके सेम करो, तो डिनोमिनेटर कैसे सेम करोगे? देखो फोर और थ्री का क्या करोगे? एलसीएम लोगे। चलो मैं आपको करवाई देता हूँ, यहाँ पर करवा देता हूँ मैं आपको, ठीक है। देखो फिफ्थ वाला पार्ट मैं आपको यहाँ पर करवा रहा हूँ, वैसे तो मैंने करवा दिया शॉर्ट ट्रिक से, लेकिन आप थोड़ा सा वैसे भी समझो। देखो पहले क्या करोगे आप, एलसीएम लोगे, तो फोर और थ्री का अगर हम एलसीएम लेते तो क्या आता है? ट्वेल्व आता है। अब ट्वेल्व आ गया, मतलब एलसीएम हमारा क्या आ गया? ट्वेल्व आ गया। अब क्या करो, ट्वेल्व को डिवाइड करो थ्री से, कितने टाइम्स जाता है? फोर टाइम्स। मतलब इन दोनों वैल्यू को आपको फोर से मल्टीप्लाई करना है, ठीक है, क्यों कर रहे हैं हम ऐसा? क्योंकि हम यहाँ पर डिनोमिनेटर को क्या कर रहे हैं, इक्वल कर रहे हैं। यहाँ थ्री और फोर है ना, डिनोमिनेटर दोनों के डिफरेंट है, तो हम कैसे कंपेयर कर सकते हैं, नहीं कर सकते ना, जब तक हमारे डिनोमिनेटर इक्वल नहीं होंगे जब तक हम कंपेयर नहीं कर पाएंगे। ठीक है, यहाँ पर देखो ट्वेल्व को डिवाइड करेंगे फोर से, थ्री टाइम्स जाएगा, मतलब थ्री अपॉन फोर को मल्टीप्लाई करना है थ्री और थ्री से। ठीक है, टू टू इंटू फोर कितना होता है, एट, और यहाँ पर आ गया हमारा ट्वेल्व, एंड थ्री थ्री जा नाइन, फोर थ्री जा ट्वेल्व। अब देखो ट्वेल्व ट्वेल्व डिनोमिनेटर आ गया। अब कंपेयर करना ईजी है, मतलब अब बताओ मुझे एट बड़ा है या नाइन बड़ा है? आप कहोगे सर नाइन बड़ा है, मतलब साइन ये वाला लगेगा, मतलब कौन, आर एच एस वाला साइड बड़ा है। तो हमने बताया था ना यहाँ पर थ्री अपॉन फोर क्या था, ग्रेटर था, यहाँ पे लिखा था three upon four is greater, तो देखिए three upon four is greater. Clear है? तो इस टाइप से आप इस क्वेश्चन को कर सकते हो। क्लियर है बात? चलिए, तो इस वीडियो के अंदर इतना ही। अगर वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा, जिससे कि अपकमिंग वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलते रहे। Thank you so much.